नमस्कार दोस्तों, Vedanta इंट्रोडक्शन सीरीज के फोर्टीन्थ सेशन में आप सभी का स्वागत है। आप ये महसूस कर रहे होंगे कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, हम लोग और गहरे उतरते जा रहे हैं अपने चर्चा में, अपने डिस्कशन में। आज हम बात करने जा रहे हैं पंचकोश मॉडल पे। Pancha Kosha. हमने बात की है कि कर्ता मतलब हम स्वयं किसी कारण से कर्म करता है, और कारण मूल रूप से एक ही है हमारे जीवन का, और एक ही लक्ष्य हमारे जीवन का होना चाहिए, और वो लक्ष्य है आत्म मोक्षार्थम। जब मैं स्वयं के मोक्ष के लिए प्रयास करता हूं, मोक्ष का अर्थ फ्रीडम फ्रॉम फियर, हर तरह की सफरिंग से मुक्ति पा जाना। जब कोई चीज ना हो तो उसको पाने की दुखद लालसा ना होना, और जब कोई चीज हो तो उसको खोने का भय ना होना, हर तरह के परेशानी से फ्रीडम। इसी को जब तक हम जीते हैं इसी को जीवन मुक्ति कहते हैं, और मृत्यु उपरांत इसी को इसी को विदेह मुक्ति कहते हैं। ये हमने बात की है पहले भी। तो जब ये कर्ता कर्म करता है तो कर्म के लिए उसे करण की आवश्यकता होती है, और करण मींस इंस्ट्रूमेंट। तो कुछ तो होते हैं उपकरण जो हम टेक्निकल इंस्ट्रूमेंट हमारे आसपास यूज करते हैं, लैपटॉप, मोबाइल, सब कुछ। कुछ होते हैं बाह्य करण जो हमारा शरीर है, ये भी एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके माध्यम से हम अपने अंदर विकास करते हैं, खुद को इंप्रूव करते हैं। दूसरा is called अंतःकरण, जिसका संबंध हमारे सूक्ष्म शरीर से है, जिस पे हमने शरीर त्रय पिछले सेशन में बात की थी, तेरहवें सेशन में। और जो कारण है उसी को कॉजल बॉडी कहा जाता है, इस पे भी हमने पिछली बार बात की थी। आज हम इससे आगे बात करने जा रहे हैं। क्या है पंचकोश? मूलतः पंचकोश शरीर त्रय का ही विभाजन है, but from a different angle. तीन शरीर हमारे, पहला स्थूल शरीर जो आप देख सकते हैं, हमारे हाथ, हमारी आवाज आप सुन पा रहे हैं। दूसरा सूक्ष्म शरीर जो हमारा अंतःकरण है, हमारे अंदर जो प्राण है, हमारा मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, ये सूक्ष्म शरीर है।
और तीसरा कारण शरीर, जिस कारण से हम धरती पे आए, क्योंकि आता वही है जिसे कुछ आता नहीं है, और जिसे आता है वो इस धरती पे आता नहीं है। तो हम सब में कुछ ना कुछ तो कमियाँ हैं, इसीलिए हम यहाँ हैं, वही कारण शरीर। सो ये जो शरीर त्रय है, इसी को फर्दर विभाजित किया गया, उसी को पंचकोश कहते हैं। व्यक्तित्व का जब रॉ मटेरियल बेस्ड डिवीजन हम करेंगे, किससे वो बना है रॉ मटेरियल, तो हम उसे कहेंगे शरीर त्रय, थ्री टाइप्स ऑफ बॉडी। पर जब हम व्यक्तित्व का फंक्शनल डिवीजन करेंगे, how does our personality function, तब हम उसे कहेंगे पंचकोश। दोनों बात एक ही है, देखने के अलग-अलग तरीके हैं। पंच मतलब पाँच, कोश का अर्थ है लेयर, कवरिंग्स, लेवल्स। तो five levels of our existence. Panchakosha gives a functional structure through which we identify ourselves. हम खुद को कैसे देखते हैं, वो जनरली पाँच तरह से हम खुद को देखते हैं, उसी को पंचकोश कहा जाता है। अभी हम धीरे-धीरे अंदर उतरेंगे तो आपको और क्लियर होगा। How do we identify ourself, हम खुद को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, वही पंचकोश है। आइडेंटिफाई का मतलब हम खुद पे क्या लेबल लगाते हैं, कैसे? जैसे मैं विक्रांत हूँ, तुम अंकित तिवारी हो, ये एक लेबल लगा दिया हमने, ठीक। हम क्षत्रिय हैं, आप ब्राह्मण हो सकते हैं, ये दूसरा लेबल लगा दिया हमने। मैं दुखी हूँ, ये एक और लेबल लगा दिया। मैं बहुत खुश हूँ, ये एक और लेबल। मैं खूबसूरत हूँ, मैं अच्छा नहीं दिखता, ये सब लेबल्स ही तो हैं जो हम खुद के ऊपर चिपकाते हैं। कौन-कौन से लेबल हम चिपकाते हैं खुद पर? मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मैं मूर्ख हूँ, मैं एनर्जेटिक हूँ, मैं डल हूँ, ये कौन से लेबल हम खुद के ऊपर चिपकाते हैं? इसी को कहा जाता है पंचकोश, लेबलिंग योरसेल्फ, जो खुद पे हम चिपका देते हैं। तो आइडेंटिफिकेशन या लेबल का मतलब अहम और मम, ये दो तरह के लेबल हम चिपकाते हैं। अहम मतलब मैं, मैं डॉक्टर विक्रांत सिंह तोमर हूँ, ये एक लेबल लगा लिया मैंने। लेबल मतलब आइडेंटिफिकेशन। दूसरा मम मींस माइन, जो मेरा है। तो इस तरह से हम लेबल लगाते हैं, हम और अंदर उतरते जाएँगे तो समझ में और क्लियर होगा। और ये हमें जान समझने में मदद करता है कि अगर मैं कह रहा हूँ मैं विक्रांत सिंह तोमर हूँ, ये केवल एक लेबल है, तो फिर मैं कौन हूँ? फिर ये प्रश्न बड़ा होता है। दयानंद सरस्वती जब वो बहुत छोटे थे तो उन्हीं के गाँव के पास में एक बहुत महान गुरु आए हुए थे। तो दयानंद सरस्वती, बालक सरस-, दयानंद सरस्वती उनके गुरु क्या जो कुटिया थी वहीं पहुँच गए। उन्होंने दरवाजा नॉक किया। अंदर से गुरु ने कहा, कौन है? वो छोटा सा बालक चुप रह गया। कुछ पल बाद उसने फिर से दरवाजा नॉक किया। अंदर से गुरु ने फिर से कहा, कौन है? वो बालक फिर से चुप हो गया। थोड़ी देर बाद फिर से उन्होंने दरवाजा नॉक किया। अंदर फिर से गुरु ने पूछा, कौन है भाई? ये बालक फिर से चुप हो गया। अब तीसरी बार के बाद जब उन्होंने चौथी बार नॉक किया, गुरु झल्ला गए। गुरु ने उठ के दरवाजा खोला तो सामने छोटे से दयानंद सरस्वती थे। तो गुरु ने कहा, भाई मैं तीन बार तुमसे पूछ चुका हूँ कौन है, और तुमने उत्तर नहीं दिया। छोटा सा बालक हाथ जोड़ के बोला, गुरुजी मैं कौन हूँ यही पूछने तो मैं आपके पास आया हूँ, और आपने दरवाजे पे ही मुझसे पूछ लिया कौन है, तो मैं क्या उत्तर देता आप। तो चलिए आज हम पता लगाने की कोशिश करते हैं कि हम कौन हैं। एक छोटी सी एक्सरसाइज करते हैं जितने भी लोग सुन रहे हैं उन सभी के लिए। तो जो हम कह, कहते जा रहे हैं वो करते जाइए। सबसे पहले अपना हाथ, सीधा हाथ हवा में उठा लीजिए, जो भी आपका वर्किंग हैंड है, जल्दी उठाइए। परफेक्ट। अब इस हाथ को अपने सिर पे रख लीजिए, जल्दी से रख लीजिए। अब इस हाथ को अपनी नाक पे रखिए। अब इस हाथ को अपनी नाक पे रख लीजिए उठा के फिर से। अब इस नाक को उठा के अपने कान पे रख लीजिए। अब इस हाथ को उठा के अपने हृदय पे रखिए, हार्ट पे। अब इस हाथ को उठा के अपने कंधे पे रखिए। अब इस हाथ को अपने पैर पे रखिए और अब इस हाथ को अपने आप पे रखिए। <laughs> रखिए अपने आप पर। हम देख पा रहे हैं कई लोगों के चेहरे पे खूबसूरत सी स्माइल तैर गई है, क्योंकि वो समझ नहीं पा रहे हैं कि मैं रखूँ किधर। अब हो सकता है किसी ने पैर पे रख लिया हो, किसी ने कंधे पे रख लिया हो, किसी ने सर पे रख लिया हो, किसी ने हार्ट पे रख लिया हो, किसी ने हाथ पे ही हाथ रखा हो, और कोई कंफ्यूज हो गया हो, किसी ने हवा पे रख लिया हो। क्योंकि जब यह प्रश्न आता है कि अपने आप पे रखिए, तो समझ में नहीं आता मैं हूँ किधर। तो चलिए उसी को ढूँढने की कोशिश करते हैं। एक व्यक्ति था, बड़ा परेशान सा, दुखी सा। उसको लगता था आम इंसान की कोई कदर ही नहीं है और उसको बड़ा महत्वहीन सा महसूस होता था। तो उसने निर्धारित किया कि वो जाके सरकार से मिलेगा और पूछेगा कि मैं, मुझे सेल्फ रेस्पेक्ट ही नहीं महसूस होता। तो उसको सरकार से मिलना था कि मुझे सरकार से आमने सामने मिलना है। तो किसी ने राय दी, देखो तुम यहाँ तो मिल नहीं पाओगे आगरा में, तुम्हें जाना पड़ेगा दिल्ली, दिल्ली में रहती है सरकार। तो, तो आनंद फानंद दिल्ली पहुँचा। अब दिल्ली में रेलवे स्टेशन पे उसने पूछा मुझे सरकार से मिलना है। रेलवे स्टेशन पे बताया गया है देखो यहाँ तो सरकार नहीं है, वैसे है तो ये सभी सरकार, इनफैक्ट रेलवे स्टेशन भी सरकार ही चला रही है, रेलवे स्टेशन के अधिकारी भी सरकारी अधिकारी ही है, है तो सब सरकार ही। बोला पर मुझे मिलना है आमने सामने।
तो रेलवे वाले बड़े कंफ्यूज हो गए, उन्होंने बोला अब ऐसा करो यार, तुम है ना मंत्रालय चले जाओ, नॉर्थ साउथ ब्लॉक, वहाँ मिल सकते हैं। सो वो बंदा वहाँ पहुँच गया मंत्रालय। अब जैसे वो मंत्रालय पहुँचा, मंत्रालय में घुसते ही उसने कहा कि मुझे सरकार से मिलना है। तो वहाँ जो सीआईएसएफ दरवाजे पे खड़ी थी, उन्होंने कहा यही सरकार है। और क्या होती है सरकार, ये बिल्डिंग, ये सब कुछ तो सरकार है। तो उसने बिल्डिंग को छू के देखा, उसने बोला ये सरकार है, नॉर्थ ब्लॉक का जो बिल्डिंग है, साउथ ब्लॉक की जो बिल्डिंग है। वहाँ के बंदे ने बोला हाँ यही है, पर बोला पर मुझे मिलना है। तो आदमी और कंफ्यूज हो गया जो वहाँ फौजी खड़ा था। उसने बोला एक काम करो, तुम यहाँ अंदर चले जाओ, अंदर मिलेंगे तुम्हें। तो अंदर एक व्यक्ति मिला, उसने बोला तुम्हें अगर सरकार से मिलना है तो ये जो फाइल मेरे हाथ में दिख रही है ना, ये फाइल ही तो सरकार है, ये चलती है तो सरकार चलती है, जहाँ ये फाइल जाती है बस वही ताकत जाती है, यही ऊर्जा है, यही प्राण है, इसी से पूरा देश चलता है, फाइल से ही। तो उसने बोला अच्छा ये सरकार है। तो उसने बोला नहीं केवल ये सरकार नहीं है, ये भी सरकार है। तो उसने बोला अगर मुझे मिलना हो तो मैं क्या करूँ? तो उस आदमी ने बोला यार अब मैं आपको क्या बताऊँ, ऐसा करो आप यहाँ बाबू लोग बैठते हैं बहुत सारे, बाबू से मिलो, वही सरकार है, वही चलाते हैं। तो बाबू के पास पहुँच गया, बाबू को बोला आप सरकार हैं? तो बाबू ने बोला कि नहीं हम सरकार नहीं है, हालाँकि ये बात अलग है कि हमारे मूड से ही सरकार चलती है, हमारा जब मर्जी होती है हम फाइल फॉरवर्ड करते हैं, जब मर्जी होती है फाइल को रोक के बैठ जाते हैं उसी पे, कई बार महीनों बैठे रहते हैं, तो हम बड़े मूडी लोग होते हैं, पर हम सरकार नहीं हैं, हम सरकार के हिस्से हैं। तो उसने बोला फिर सरकार किधर है? तो बोला बाबू ने बोला है तो आपको अधिकारियों से मिलना पड़ेगा, वही तो चलाते हैं हमें, वो बोलते हैं तो हमारा मूड हो जाता है। तो फिर वो अधिकारियों से मिलने पहुँच गया, अधिकारी से बोला आप सरकार हैं? अधिकारी ने बोला नहीं, निर्णय हम लेते हैं सारा, ये सच बात है, पर हम सरकार थोड़ी हैं, हम सरकार का हिस्सा हैं। तो फिर बोला भाई सरकार कौन है, मुझे उससे मिलना है। तो बोला सरकार तो केवल प्रधानमंत्री है। तो उसने बोला ठीक है फिर मुझे मिलना है, पर फिर बोला आप हर किसी से तो मिल नहीं सकते प्रधानमंत्री, उससे मिलना बड़ा मुश्किल है, उससे मिल पाना इतना आसान भी नहीं है। तो बड़ा उसने मिन्नतें की, बहुत देर वेट करता रहा, फाइनली प्रधानमंत्री मिलने को तैयार हो गए। उसने प्रधानमंत्री को बोला आप सरकार हैं। प्रधानमंत्री ने बोला हाथ जोड़ के आप कैसी बातें करते हैं, मैं कहाँ सरकार, मैं तो सरकार का एक हिस्सा हूँ, सरकार तो ये सब है। तो उसने बोला पर अगर मुझे सरकार से मिलना है तो किससे मिलूं? तो प्रधानमंत्री ने बोला मैं तो सेवक मात्र हूँ, मैं प्रधान सेवक हूँ, अगर आपको सरकार से मिलना है तो इस देश की आत्मा तो आम मनुष्य में ही है, आम आदमी ही तो इस देश की आत्मा है, वही तो सरकार है, उसी ने तो मुझे ताकत दी, मैंने ही तो अधिकारियों को ताकत दी, अधिकारियों ने बाबुओं को ताकत दी, बाबुओं ने फाइलों की ताकत दी, और फाइलें जब चली तो ये मंत्रालय चलने लगा, इसी से देश चला।
तो जब आप आत्मा से मिलना चाहेंगे तो मिलेंगे कैसे? हर तरफ वही तो है, पर वो अलग-अलग प्रतिबिंब आपको उसके दिख सकते हैं। पर यदि आप फाइल को सरकार मान लें तो आप सही नहीं हैं, आप गलत हैं। बस यही पांच कोश है। वो जो मंत्रालय की बिल्डिंग है जिसे आप छू सकते हैं, उसको Annamaya कोश कहते हैं, पहला कोश जिसको आप छू और देख सकते हैं। वो जो फाइलें हैं जो चलती हैं और जहां फाइल पहुंचती है वहीं काम होता है, उसी को Pranamaya कोश कहते हैं, दूसरा कोश जो ऊर्जा से भरता है हमें। वो जो बाबू बाबू हैं जो अपनी मर्जी से काम करते हैं, मर्जी ना हो तो नहीं भी करते, मूड ही है। यही मूड तो मन है, Manomaya कोश। वो जो अधिकारी है जो निर्णय लेते हैं, इसी को तो विज्ञानमय कोश कहते हैं। और वो जो स्वयं प्रधानमंत्री हैं, जो प्रधान सेवक हैं, वही तो Anandamaya कोश है। तो ये पांच कोश हैं, पर ये पांचों सरकार के हिस्से हैं, ये सरकार नहीं है। ये मिलके बना सकते हैं, पर सरकार इससे परे है जो देश की जनता में बसती है। लोकतंत्र देश की जनता में बसता है। सो इसी तरह से अगर ये पांच कोश आप समझे तो जो स्थूल शरीर है उसी को Annamaya कोश कहते हैं। दूसरा शरीर त्रय में जिसको आपने सूक्ष्म शरीर कहा था, उसी के तीन हिस्से किए गए। पहले हिस्से को कहा गया Pranamaya कोश, दूसरे हिस्से को कहा गया Manomaya कोश, और तीसरे हिस्से को कहा गया विज्ञानमय कोश। ये तीनों मिलके स्थूल शरीर ही हैं। और जो कारण शरीर है उसी को कहा गया Anandamaya कोश। तो हमने जैसा बताया ये तीन शरीर ही पांच कोश में है। चलिए अब एक एक करके इन कोशों को समझते हैं। पहला Annamaya कोश, नाम से ही समझ में आ रहा है, अन्न फूड, मय मीन्स मॉडिफाइड, जो फूड से बने, जो खाने से बने वही अन्नमय, मॉडिफाइड फूड। एक वैज्ञानिक ने कहा कहीं कि वी आर फूड रीअरेंज्ड, हम खाना ही तो हैं जो अरेंज होके इस फॉर्मेट में आ गया है। खाना खाना बंद कीजिए, खत्म हो जाएगा सब, बस खाने को ही अरेंज कर दीजिए तो हम बन जाएंगे। So various physical parts of the body, पूरे शरीर की पूरी जो एनाटॉमी है जिसको आप देख सुन छू सकते हैं, इसी को कहा जाता है Annamaya कोश। तो अगर हम पूछें कि कौन है आप, तो हम उत्तर देंगे। जनरली लोग क्या उत्तर देते हैं, नमस्कार, हमारा नाम डॉक्टर विक्रांत सिंह तोमर है और I am a teacher, हम एक शिक्षक हैं। तो चलिए, अब आपने यहां दो चीजें बोली। जनरली लोग ऐसे ही इंट्रोड्यूस करते हैं, नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर विक्रांत सिंह तोमर है और मैं एक शिक्षक हूं। तो पहला आपने अपना नाम बताया, नाम किसका, इस शरीर का। तो पहला तो हो गया बॉडी, और दूसरा मैं एक टीचर हूं, वो क्या है, आपका रोल। तो Annamaya कोश जनरली दो चीजों पे चलता है, आपका नाम और आपका रोल। तो एक एक करके थोड़ी सी बात करें। तो शरीर का हम एक नाम रखते हैं तो वो हो जाता है, चूँकि हम शरीर को देख सकते हैं तो हम उस पर नाम रख देते हैं। तो ये जो बॉडी है, ये Annamaya कोश है, जो हम सबकी बॉडी, जो शरीर दिखता है, ये बॉडी हमारे विचारों का आईना है। बॉडी विचारों का आईना है। किसी भी व्यक्ति के चेहरे की झुर्रियों को अगर आप गौर से देखेंगे तो उसके पूरे जीवन रेखा के सारे अनुभव की लाइंस आपको दिखना चालू होंगी। शरीर का हर एक टिश्यू मन के किसी ना किसी इश्यू से जुड़ा हुआ होता है। शरीर और मन बिल्कुल एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। अगर मन में कोई व्याधि आती है तो शरीर पे वो दिखने लगती है। आप लगातार किसी चीज में बुरा सोचिए, परेशान सोचिए, धीरे धीरे आपका सर दुखने लगेगा। तो शरीर जीवन दर्शन ही है। और दोस्तों, व्यक्ति भले झूठ बोल दे, मन उससे झूठ बुलवा दे, क्योंकि मन कंफ्यूज होता है, शरीर कभी झूठ नहीं बोलता। ये बॉडी नेवर लाइज। इसीलिए तो पुलिस नार्को टेस्ट टेस्ट करती है। आतंकवादी से पूछते हैं कि भाई तुम बताओ, तो आतंकवादी झूठ बोलता है और उसका शरीर सच बोलता है। क्योंकि जब आप झूठ बोलना चालू करते हो, शरीर के ब्रेन अलग तरह के सिग्नल्स देता है, अलग तरह के हार्मोन सिक्रेशन होना चालू होता है, आपकी इलेक्ट्रिक इंपल्सेस बॉडी के अलग हो जाते हैं। शरीर कभी झूठ नहीं बोलता। शरीर को सब याद भी रहता है। किसी व्यक्ति को अगर कहीं बहुत बुरे अनुभव रहे हो, हम जानते हैं एक महिला, उनको उनके ससुराल में काफी बुरे अनुभव रहे, बड़े परेशान रहे, और बाद उस समय उनका बच्चा छोटा था, ससुराल वालों ने बड़े कष्ट दिए उन्हें। जब उनका बच्चा बड़ा हुआ, योग्य बना, अपने पैरों पे खड़ा हुआ, अब चिंता की कोई बात नहीं थी। पर आज भी जब वो महिला उस शहर के रेलवे स्टेशन पे उतरती है, अब ससुराल वाले परेशान भी नहीं करते, बच्चा भी बड़ा हो गया है, पर जैसे ही महिला रेलवे स्टेशन पे उतरती है उसकी हार्ट बीट तेज हो जाती है, क्योंकि शरीर तुरंत पहचान जाता है। इसीलिए शरीर कभी झूठ नहीं बोलता। आप अगर अंधेरे में जाएँ और आप बोले मुझे बिल्कुल डर नहीं लग रहा है, पर आपका बीपी बता देगा कि आपको डर लग रहा है कि नहीं। आप कुछ भी बोलते रहिए, बॉडी सबसे ज्यादा सच बोलती है। जैसे, और जब आप बॉडी से डायलॉग कर पाते हैं, आप अपने शरीर को समझते हैं, तो आपको और मदद होने लगती है। जैसे आपका जो सर है, जनरली सिर रिप्रेजेंट अस, ये हमारा ही प्रतिबिंब है। तो अगर आपके साथ सर में कोई परेशानी है, आप अपने सिर में अनकंफर्टेबल महसूस कर रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं आप अपने अस्तित्व से अनकंफर्टेबल महसूस कर रहे हैं। सोच के देखिए, हमारे जो बाल हैं, बाल जनरली भावनात्मक रूप से स्ट्रेंथ का प्रतीक होते हैं, ताकत का।
भावनात्मक रूप से हमने अभी कहा, हर टिश्यू शरीर का किसी ना किसी इश्यू से जुड़ा हुआ होता है मन के। तो क्या होता है, जब आप ज्यादा तनाव में आते हैं तो आपको अपनी कैपेसिटी कम लगने लगती है, और जैसे ही आप तनाव में आते हैं तो क्या होता है, बॉडी के जो ये फेलिकल्स होते हैं, ये सर के अंदर बालों की जो जड़ होती है उसको फेलिकल्स कहते हैं। तो फेलिकल्स जहां से बाल निकलते हैं और ऊपर होता है एक शाफ्ट, जहां से बाल ऊपर से निकलते हैं। फेलिकल जड़ है और शाफ्ट वो तना है जिसमें से बाल निकलते हैं हमारे सर के। तो होता क्या है, जब आप बहुत तनाव में आते हैं तो आपका जो स्कैल्प है ये श्रिंक होता है, और जैसे आपका स्कैल्प श्रिंक होता है तो शाफ्ट क्लोज हो जाता है। इससे आपके बाल सांस नहीं ले पाते और बाल गिर जाते हैं। तो जैसे आप तनाव में आते हैं लोगों के बाल कम होना चालू हो जाते हैं। आपने नहीं देखा, लोग जब प्रधानमंत्री बनते हैं, मुख्यमंत्री बनते हैं तो उनके बाल तेजी से गिरना शुरू होते हैं। कारण क्या है? इतना तनाव, इतना प्रेशर। तो शरीर, आप कितना ही कह लें मुझ पे कोई प्रेशर नहीं है, पर बॉडी नोस। और धीरे धीरे जब तनाव और बढ़ता है और स्कैल्प और श्रिंक होना चालू होता है, जो ऊपर की है, ये जो ऊपर का त्वचा है श्रिंक होती है, तो धीरे धीरे जो फेलिकल होता है वो भी क्लोज हो जाता है, तो बाल आना ही बंद हो जाता है। इससे बाल्डनेस बढ़ती है। आज अमेरिका में और दुनिया के कई देशों में एक परेशानी जिनसे लोग जूझ रहे हैं वो ये है कि महिलाओं के बाल बहुत तेजी से कम हो रहे हैं। कारण, क्योंकि महिलाएं अब फील्ड में बहुत तेजी से नौकरियां करती हैं, उससे वर्क लाइफ बैलेंसिंग के इश्यूज उनके सामने नए आते हैं, इससे उन्हें तनाव होता है, उनके बाल का पतन होता है। हमारे कान, आपने अक्सर देखा होगा छोटे बच्चों को कान में बहुत दर्द होता है। इसके कई कारण हो सकते हैं, पर उसमें से एक कारण यह होता है, अगर माता-पिता में आपस में बहुत ज्यादा झगड़े हो रहे हैं तो बच्चे के कान सबकॉन्शियसली माता-पिता की वो कर्कश ध्वनि और झगड़े सुनना नहीं चाहते, तो सबकॉन्शियसली कान दुखने लगते हैं ताकि आसपास की आवाजें वो सुनना बंद कर दें। शरीर जानता है, आप कितना ही कह लें मैं कंफर्टेबल हूं। कई लोग होते हैं जो बड़े रिजिड होते हैं अपने विचार में, यही तरीका सही है जैसा मैं सोचता हूं, यही सोचने का तरीका सही है। ऐसे लोगों को नेक की प्रॉब्लम होने की संभावना हो सकती है, गर्दन उनकी अकड़ जाती है। उसका कारण कई हो सकता है, पर उनमें से एक मनोवैज्ञानिक कारण यह भी है कि आप बड़े अपने विचारों को बड़ा पकड़ के रखते हैं, आप में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं। अगर आप अपने आप को अभिव्यक्त नहीं कर पा रहे, अपने लिए स्टैंड नहीं ले पाते, तो आपको थ्रॉट में प्रॉब्लम हो सकती है। तो शरीर मन से जुड़ा हुआ है। हार्वर्ड की एक प्रोफेसर ने रिसर्च की, it is called power posing. वो रिसर्च ये कहती है कि अगर आप थोड़ी देर ऐसे सुपरमैन की तरह बैठे पावर पोजिंग में, जरा सा बैठ के देखिए, बिल्कुल सीना चौड़ा और ऐसे बिल्कुल कड़क होके, वो कहती है कि अगर आप बिल्कुल पावर पोज लेके बैठेंगे तो उस समय आपके शरीर के अंदर के टेस्टोस्टेरोन जनरेट होंगे और कॉर्टिसोल्स कम होना चालू होंगे। उसने रिसर्च करके बताया है। केवल दो मिनट आप अपने शरीर को बिल्कुल सुपरमैन की मुद्रा में रख लीजिए, अपने अपने आप आपका मन बेहतर फील करना लगे। आप बिल्कुल ऐसे शौर्य मुद्रा में खड़े हो जाइए और सोचिए कि आप कुछ नेगेटिव सोचें, आप नहीं सोच पाएंगे। पावर पोजिंग आपके मन को तक बदल देता है। तो शरीर अन्नमय कोश, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। गीता में भगवान कृष्ण कहते हैं, आप खाना खाते हैं, खाना डाइजेस्ट होता है, उसी से स्पर्म बनता है, स्पर्म ओवम में जाता है, उस वही सीड बनता है, फिर उससे फीटस बनता है, फीटस से गर्भधारण के द्वारा बच्चे का जन्म होता है, बच्चा फिर मृत्यु को प्राप्त होता है और मृत्यु के बाद फिर से फूड बन जाता है और ये साइकिल चलती रहती है। अब दूसरे पे हम आए, रोल्स। हमने कहा हमारा नाम डॉक्टर विक्रांत सिंह तोमर है और I am a teacher. तो ये रोल्स भी प्राणमय कोश हैं। हम बहुत सारे रोल निभाते हैं, family role, work role, social roles, economic role, और रोल से हमें अटैचमेंट हो जाता है। एक जबरदस्त सर्जन दुनिया में किसी का भी ऑपरेशन कर सकता है, पर अपनी बेटी का ऑपरेशन नहीं कर सकता, उसके हाथ कांपने लगेंगे। क्यों? क्योंकि अटैचमेंट हो जाता है। जैसे अटैचमेंट होता है, आप अपने कर्तव्य को निष्काम भाव से नहीं कर पाते। इसी कारण वर्क लाइफ बैलेंसिंग की प्रॉब्लम होने लगती है। हम अपने रोल से अटैच हो जाते हैं, हम घर का तनाव ऑफिस ले जाते हैं, ऑफिस का तनाव घर लेके आते हैं। तो जिन लोगों का अन्नमय कोश संतुलित नहीं होता, उनको वर्क लाइफ बैलेंसिंग की भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होती है। उनको यह समझ में नहीं आता हमें रूप कब बदल देना है। हनुमान जी से सीखिए, सूक्ष्म रूप धरी यही दिखावा। सीता माता के सामने बिल्कुल छोटे से चले गए। मां और परिवार वालों के सामने बिल्कुल विनम्र रहना चाहिए। सूक्ष्म रूप धरी सी यही दिखावा, विकट रूप धरी लंक जलावा। और फिर विकट रूप धरा के पूरा लंक जला दिया। भीम रूप धरी असुर सहारे, और फिर असुर को मारना था तो अलग रूप ले लिया। हमें रूप बदलना आना चाहिए। कई लोग ऑफिसर होते हैं और घर पे भी ऑफिसर ही बने रहते हैं। कई लोग घर का तनाव ऑफिस में ले जाते हैं। ये वर्क लाइफ बैलेंसिंग हमें आनी चाहिए। ये सब हिस्सा हुआ दोस्तों पहला, जिसको हम कहते हैं प्राणमय कोश। और ये हमारा गलत आइडेंटिफिकेशन है, क्योंकि हमने शरीर त्रय में पढ़ा है ये शरीर डीके हो जाएगा। भगवान कृष्ण गीता में हमेशा कहे हैं, चैप्टर दो श्लोक बारह, अर्जुन ऐसा कभी नहीं हुआ जब तू नहीं था, ना ही ऐसा कभी हुआ है जब मैं नहीं हुआ। बस अंतर यह है तू भूल गया मुझे याद है। तो ये तो शरीर तो बदलता रहेगा। तो जब आप शरीर को पकड़ लेंगे, शरीर पर बहुत ज्यादा महत्व देंगे, तो आपको दुखी होना ही है, क्योंकि ये शरीर धीरे धीरे खत्म होने लगेगा, तब आप दुखी हो। अब हम दूसरे पे जाए, प्राणमय कोश। प्राण लाइफ फोर्स, मय मतलब मॉडिफिकेशंस। तो प्राणमय कोश हमारे अंदर का जो लाइफ फोर्स है उसी को प्राणमय कोश कहते हैं।
अब आप ध्यान दीजिए, ये अब हम सूक्ष्म शरीर में आ गए हैं। अब ये दिखेगा नहीं किसी को, केवल मुझे महसूस होगा। That is called Pranamaya Kosha. Pranamaya कोश दस चीजों से मिलकर बना है। पंच प्राण, पाँच प्राण जो है हमारे, उदान, प्राण, समान, अपान और व्यान। शरीर त्रय में हमने इस पे चर्चा की है, इसलिए अभी हम इस पे नहीं जा रहे। तो पाँच प्राण और पंच कर्मेंद्राणी, पाँच कर्मेंद्रियाँ, इसकी भी चर्चा हमने कर ली है शरीर त्रय में। देखने की शक्ति, सूंघने की शक्ति, बोलने की शक्ति, सुनने की शक्ति और महसूस कर पाने की स्किन की शक्ति। तो ये दस चीजों से मिलकर हमारा प्राणमय कोश बनता है। ये हमारी दूसरी लेयर है। जब आप खाना खाते हैं तो अब आपको ऊर्जा मिलती है, अन्न से ऊर्जा मिलती है और उसी ऊर्जा से हमारा पूरा शरीर चलता है। ये फिजियोलॉजिकल सिस्टम है जो एनाटॉमी को चलाता है। फेफड़े एनाटॉमी के हिस्से हैं, पर जो ऊर्जा उस फेफड़ों के अंदर हवा को लाती है वो प्राण है। पेट एनाटॉमी है, पर जो ऊर्जा डाइजेस्ट कर रही है वही तो प्राण है। गुदा द्वार एनाटॉमी है, पर जो ऊर्जा मलमूत्र को शरीर के बाहर फेंक रही है वही प्राण है। सो, जब भी हमारे जीवन में कहीं भी कोई भी परेशानी आती है तो हमने आपको दिखाया कैसे हमारी सोच शरीर पे भी रिफ्लेक्ट होती है, ऐसे ही दोस्तों हमारी सोच एनर्जी पे भी रिफ्लेक्ट होती है। जब भी आपके जीवन में परेशानी आएगी, आपके अंदर एनर्जी ब्लॉक होना चालू हो जाएगा। जब एनर्जी ब्लॉक होना चालू होगा तो उस जगह खून नहीं जाएगा, उस जगह शरीर में व्याधियाँ होने लगेंगी। आप ऐसा करें, पैर फोल्ड करके एक घंटा बैठिए, आप देखेंगे घुटने के नीचे खून फ्लो नहीं हो रहा है और प्राण वहाँ फ्लो नहीं करवा रहे हैं, पैर आपका सुन्न पड़ जाएगा। ज्यादा समय तक कोई चीज सुन्न रही, वहाँ व्याधियाँ हो सकती। तो कोई भी मनोवैज्ञानिक परेशानी, उससे एनर्जी ब्लॉक होता है और एनर्जी ब्लॉक का शरीर पे मैनिफेस्टेशन होता है, उससे डिसीजेस होना चालू होती है। आप रिसर्च करें किर्लियन फोटोग्राफी पे। एक फोटोग्राफर हुए, उन्होंने देखा कि मैं पत्ते का जब फोटो खींचता हूँ, किर्लियन फोटोग्राफी, मैं जब पत्ते का फोटो खींचता हूँ तो फोटो में पत्ता बिल्कुल ठीक आता है, पर कुछ समय बाद जब उन्होंने फोटो खींचा और फोटो का नेगेटिव से पॉजिटिव किया तो पत्ते पे इतना बड़ा एक काला स्पॉट आया फोटो पे, जबकि पत्ते पे वो काला स्पॉट नहीं था, केवल फोटो पे वो स्पॉट था। अब इस फोटोग्राफर को यह समझ में नहीं आ रहा था, वो एक विशेष प्रकार के कैमरे से फोटो खींच रहे थे कि पत्ते पे वो ब्लैक स्पॉट नहीं है, जबकि जब फोटो पे खींचता हूँ तो उसकी जब फोटो नेगेटिव से पॉजिटिव करता हूँ तो उस पे आता है। बार बार उन्होंने फोटो खींचा, हर बार पत्ते पे ब्लैक स्पॉट नहीं था पर उसकी फोटो पे था।
पंद्रह बीस दिन बाद उन्होंने देखा पत्ते पे भी बिल्कुल एज इट इज एक वैसा का वैसा स्पॉट बन गया। तब वो देख के चौंक गए कि जहाँ से पत्ता वास्तव में सड़ा था वो फोटो में पहले ही दिख रहा था। और यही हमारे साथ होता है दोस्तों, यदि कोई बीमारी हमें होने वाली है तो हमारी जो एनर्जी बॉडी है, जो हमारे अंदर जो ऊर्जा है, उसमें वो बीमारी पहले से ही आ चुकी होती है, बाद में फिर वो शरीर में मैनिफेस्ट होती है। अगर हमें कहीं कैंसर होने वाला है तो शरीर के उस हिस्से की ऊर्जा ऑलरेडी अलग तरह की होने लगेगी और आज से छह महीने बाद हमें कैंसर डिटेक्ट होने लगेगा। तो कैंसर की स्टेज वन से भी पहले एनर्जी बॉडी समझ पाती है कि हमें इस तरह की परेशानियाँ हो रही है। डिसीज आ जाती है एनर्जी बॉडी में। यदि आप किसी से नहीं, मैंने आपने डिसाइड किया मैं किसी कोई व्यक्ति से बात नहीं करूँगा, मुझे उससे बात ही नहीं करना, इसका मतलब आपने एक एनर्जी ब्लॉक करके रख दी, वो एनर्जी रोक रही है आपको उससे बात करने से। अब जब आप उसके प्रति नेगेटिव विचार रखेंगे आपकी एनर्जी ब्लॉक हो जाएगी, आपको थकान जल्दी महसूस होगी, आपको चिड़चिड़ जल्दी होगी। परिवार के एक सदस्य से आप बिल्कुल बात करना बंद कर दीजिए, धीरे धीरे आपको अपने एनर्जी में भी कमी महसूस होने लगेगी। आप खुद को कहें मुझे उस बारे में सोचना ही नहीं है, मुझे वो याद भुलानी है, आप जितना भुलाने की कोशिश करेंगे आपको एनर्जी उतनी डिप्लीट होने लगेगी, क्योंकि आप ऊर्जा लगा रहे हैं उससे दूर करने पे भी। मनोवैज्ञानिक, मनोविज्ञान की एक थ्योरी याद रख लीजिए, what you resist shall persist. जिस भी चीज को आप रोकना चाहेंगे वो आपके अंदर हमेशा के लिए आ जाएगी। इसीलिए बी बोल्ड और उसका सामना कीजिए। स्वामी विवेकानंद कहते थे, वो काशी में गए थे तो कुछ बंदर उनके पीछे भागे, तो वो आगे आगे भागने लगे, बंदर पीछे पीछे भागने लगे। तो वहीं एक महिला कपड़े धो रही थी, उन्होंने मुस्कुरा के बोला, स्वामी भागो मत, सामना करो। तो स्वामी विवेकानंद रुके और उन्होंने पलट के देखा, और जैसे वो रुक के पलटे सारे बंदर वापस भागने लगे। यही ऊर्जाओं के साथ होता है। जहाँ जहाँ आपने अपनी ऊर्जा ब्लॉक करके रखी है, मुझे उसके बारे में नहीं सोचना, उस व्यक्ति से तो मैं जीवन में बात कभी नहीं करूँगा, मैं उसे कभी माफ नहीं कर सकता। आपने हर जगह अपनी एनर्जी ब्लॉक कर दी है, क्योंकि आपने वहाँ दीवार खड़ी कर दी है और वो दीवार आपको ब्लॉक कर रही है। एनर्जी का फ्री फ्लो नहीं हो रहा आपके व्यक्तित्व के अंदर। ये बीमारी का रूप ले सकता है, इससे आपको मेडिटेशन करने में समस्या आ सकती है और इससे आप थकेंगे जल्दी। इनफैक्ट अगर आपके बहुत सारे काम बाकी हैं, दो बिल बाकी है मैं इधर के, एक बिल इधर का बाकी है, दो तीन मेल भेजने और छोटे मोटे पाँच दस काम है, आप उन्हें याद करिए, रोज ये काम करने, ये काम करने, आपकी आधी एनर्जी तो याद करने में खर्च हो जाएगी। सारे काम कर दीजिए फटाफट फटाफट, लिस्ट बनाइए और खत्म कीजिए। यू फील फील एनर्जाइज्ड, क्योंकि एनर्जी आपने वहाँ से निकाली। करके देखिए, इट वर्क्स।
इसको कहते हैं एनर्जी फिक्सेशन। जहाँ भी एनर्जी फिक्सेशन होगा वहाँ साइकोलॉजिकल फिक्सेशन, वहाँ फिजिकल फिक्सेशन अपने आप हो जाएगा। ठीक। और एनर्जी आपको कहाँ दिखती है? जब दो लोग हाथ मिलाते हैं, आप देखिए दो लोग कितने पास में खड़े होकर हाथ मिला रहे हैं। अगर उनके धड़ एक दूसरे से लगभग दो फीट की दूरी से ज्यादा की दूरी पे है, तीन फीट की दूरी पे है, इसका मतलब वो एक दूसरे को औपचारिक रूप से जानते हैं। पर अगर दो लोग पास में खड़े हैं और उनके बीच की दूरी दो फीट से कम है, तो आप जान लीजिए कि वो उतने औपचारिक नहीं है, एक दूसरे को बेहतर जानते हैं। पर अगर दोनों लोग एक दूसरे से इतने पास में खड़े हैं वो कि उनका शरीर लगभग एक दूसरे को छूता सा है, मतलब जानिए कि ये एक दूसरे को बहुत पसंद करते हैं। और अगर ये और करीब पास में खड़े हैं, गले में हाथ डाल के खड़े हैं एक दूसरे के, तो जान जाइए ये लंगोटिया यार हैं एक दूसरे के। ये क्या है? ये ऊर्जा ही तो है जो किसी को मेरे पास आने देती है और किसी को मेरे पास नहीं आने देती। यही तो प्राणमय कोश है। कई बार कोई आपके पास आता है और आप एक कदम पीछे हट जाते हैं। क्यों ऐसा हटते हैं? क्योंकि आपकी एनर्जी उसकी एनर्जी को नहीं स्वीकार कर रही। और कई बार कोई आपके पास आता है, आप सहज महसूस करते हैं, क्योंकि आपकी एनर्जी उसकी एनर्जी को स्वीकार कर रही है। इसके पूरे साइंस को किनेसिस कहा जाता है, प्रॉक्सिमिटी, साइंस ऑफ प्रॉक्सिमिटी आप रिसर्च कीजिए, यही तो प्राणमय कोश है। हमारे वाइब्रेशंस, किसी को पहली बार आप मिलते हैं और उसकी ऊर्जा से आप खुद का तारतम्य महसूस करते हैं, एक कनेक्ट आपको महसूस होता है, यही तो ऊर्जा है। किसी से आप पहली बार मिलते हैं और आपको पहली बार मिलके उससे डिस्कनेक्ट महसूस होता है, उसने कुछ गलत कहा नहीं, यही तो ऊर्जा है। कई बार कोई आने वाला होता है, आप किसी से आप बात कर रहे होते हो और वो व्यक्ति आ जाता है और आप कहते हो यार तुम सौ साल जियोगे, अभी तुम्हारी बात चल रही थी, ऐसे कैसे हो रहा है? उसकी ऊर्जा की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो उसके फिजिकल एग्जिस्टेंस से बहुत आगे तक है, आपकी भी मैग्नेटिक फील्ड बहुत दूर तक है। दोनों मैग्नेटिक फील्ड ने एक दूसरे को टच किया तो आपके दिमाग में अचानक उसके विचार आए, आपने उसके बारे में बात करना चालू किया, वो आ ही गया। आपने बात की इसीलिए वो नहीं आया है, वो आ रहा था इसलिए आपने बात की। सो मैग्नेटिक फील्ड है, यही तो ऊर्जा है। जब भी आप किसी से बात करते हैं तो शब्द केवल भाव है, शब्द केवल शरीर है, उसके पीछे के जो भाव हैं वही तो ऊर्जा है। आप अगर किसी से केवल बोलने के लिए कुछ बोल रहे हैं तो आपके रिश्ते उससे कभी सुधरेंगे नहीं, क्योंकि आप उसके पीछे वैसा फील ही नहीं करते। नमस्ते कह दिया आपने बेमन से, हमें अच्छा लगा आपसे मिलके बेमन से, तो इससे उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा, आपके रिश्ते नहीं सुधरेंगे। आप कितना ही पोलाइट बोल लीजिए, बेकार है। क्या कीजिए? P F A, pause feel act. रुकिए, पॉज कीजिए, और फील कीजिए। अगर आप कहने जा रहे हैं कि सर आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, तो एक क्षण के लिए रुकिए, उसे महसूस कीजिए, फिर आंखों में आंखें डाल के बोलिए। आप शब्दों के साथ ऊर्जा भी देंगे, सामने वाले पे उसका असर पड़ेगा। अगर आपके रिलेशन किसी व्यक्ति से नहीं सुधर रहे हैं अपने आसपास या घर में कहीं भी, तो ये ट्रिक करके देखिए। अभी आप करते क्या हैं, आप मन में नाराज रहते हैं उस व्यक्ति से और मुंह से अच्छे से बातें करते हैं। अब आप ये मत कीजिए, आप मन में भी ये सोचिए, परमात्मा हो सकता है उस व्यक्ति के जीवन में ऐसी कुछ घटनाएं हुई हो या उसके अनुभव ऐसे रहे हो जिसने उसे वो बना दिया, क्योंकि तू खराब व्यक्ति पैदा नहीं करता। भगवान जो भी स्थिति हो उसका हमेशा भला और वो खुश रहे। अब जाके वही बात बोलिए इस भाव से, देखिए आपके रिश्ते बदलने लगेंगे। केवल आप नब्बे दिन इसको कीजिए, भाव में परिवर्तन लाइए, आपके रिश्ते उससे हमेशा के लिए खूबसूरत होने लगे। तो ये है हमारा प्राणमय कोश। प्राणमय कोश में जब भी, और जब आपको तनाव हो तो तनाव में होता क्या है, जैसे आपको स्ट्रेस हुआ तो स्ट्रेस में बॉडी की एनाटॉमी कैसे काम करती है, ब्लड फ्लो तेज होता है स्ट्रेस में। क्यों? क्योंकि आपको तुरंत रिएक्शन करनी है जो भी तनाव आया आपके ऊपर। तो एकदम से जो हमारे प्राण होते हैं ये हमारे राइट नॉस्ट्रिल से बहने लगते हैं, जिसको बोलते हैं पिंगला नाड़ी। हम इससे सांस लेने लगते हैं जैसे ही तनाव में आते हैं, क्योंकि हम गहरी सांस लेते हैं, इसको सूर्य नाड़ी भी कहते हैं, ताकि हमें ऊर्जा आए। और जैसे ही हमारे हम राइट नॉस्ट्रिल से सांस लेते हैं, हमें गुस्सा आने लगता है और हमें तुरंत कुछ एक्शन लेना है, तो हमारा शरीर जो हमारे अंदर का प्राण है वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होते ही पूरे शरीर में ब्लड तेजी से फ्लो होता है, ब्लड हर जगह जा जाके ग्लूकोज पहुंचाता है, आप तेजी से सांसें लेते हैं, ऑक्सीजन और ग्लूकोज इकट्ठा होता है, कंबशन होता है आपके सेल में, सेल में ऊर्जा आती है, अब आप ऊर्जा से भर जाते हैं और अब आप एक्शन ले पाते हैं। पर इसी ऊर्जा और कंबशन से शुगर रिलीज होती है, इससे आपको डायबिटीज हो जाती है। इसीलिए जो लोग ज्यादा तनाव लेते हैं उनको डायबिटीज हो जाती है। तो आप करें क्या, हम तरीका बताते हैं। अब जैसे ही आपको तनाव बढ़ने लगे, आप प्राणायाम साधिए। प्राणायाम के बारे में ज्यादा जानना है तो आप राजयोग का हमारा सेशन अटेंड कीजिए, उसकी रिकॉर्डिंग उपलब्ध है, उसको अटेंड कीजिए, आपको जानकारी मिलेगी। आप प्राणायाम कीजिए। प्राणायाम जब आप थोड़ा सा साध लेंगे तो आप बैलेंस कर पाएंगे राइट और लेफ्ट नॉस्ट्रिल्स को। तो आप क्या कीजिए, जब आपको बहुत तनाव आने लगे तो लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस लेना चालू कीजिए। जैसे आप लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस लेंगे तो लेफ्ट नॉस्ट्रिल इज ईडा नाड़ी, इससे हमारा अलग तरह का प्राण, हमारी जो प्राणवायु है वो ईडा नाड़ी पे स्विच हो जाएगी इस लेफ्ट नॉस्ट्रिल से, और फिर प्राणवायु जो है हमारी पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट कर देगी।
मेडिकल साइंस के स्टूडेंट दोनों नर्वस सिस्टम को बहुत अच्छे से जानते हैं। पैरा सिस्टम में पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होते ही आपकी बॉडी रिलैक्स होने लगेगी और कुछ समय बाद स्ट्रेस खत्म हो जाएगा। तो करना क्या है, जैसे आप तनाव में हो, प्राण का फ्लो बदल दीजिए, यहाँ की जगह यहाँ लीजिए, इसको चंद्र नाड़ी करते हैं, ये रिलैक्स कराती है, करके देखिए इट वर्क्स। इसीलिए ऋषि मुनि तुरंत अपने मन को कंट्रोल कर लेते थे। और जैसे ही व्यक्ति की मृत्यु होती है तो जो शरीर को छोड़ के जाता है वही तो है प्राणवायु। देखिए फिजियोलॉजिकल सिस्टम शरीर को छोड़ देता है। इसी फिजियोलॉजिकल सिस्टम को हम कहते हैं क्रिया शक्ति। क्रिया शक्ति ही, तो क्रिया शक्ति ही प्राणमय कोश है जो हमें एक्टिवेट करती है, टू एक्ट, क्रियते क्रियते, ये एक्टिवेट हमें करती है। तो होगा क्या, पूरी शरीर की एनाटॉमी धरती पर रह जाएगी और फिजियोलॉजिकल सिस्टम खत्म हो जाएगा। सब कुछ है, लंग्स भी है पर सांस नहीं लेते, किडनी है, लीवर है, फेफड़े है, हार्ट है, पूरी की पूरी एनाटॉमी एज इट इज है और आप किसी दूसरे के शरीर में चला दीजिए तो चलने लगेगा, पर इस शरीर में नहीं चलेगा क्योंकि प्राणवायु चली गई है। तो डेथ के समय यही प्राणमय कोश शरीर को छोड़ देता है और एनाटॉमी यहीं छोड़ रह जाती है। तो जब हम कहते हैं I am dull, I am energetic, तो हम क्या कर रहे हैं, हम प्राणमय कोश की बात कर रहे हैं। पर फिर ये हमारा वास्तविक रूप नहीं है क्योंकि ये तो बदलता रहता है। आज आप डल फील कर रहे हैं, कल एनर्जेटिक फील कर रहे हैं, आपका प्रमोशन हुआ आप खुश हो गए, बॉस ने डांटा आप दुखी हो गए, तो ये तो मतलब आप एनर्जी लो हो गई, तो ये आप नहीं है। तो अगर आप राजयोग देखें तो ये प्राणायाम से संबंधित है। ठीक, आगे आए, अब तीसरे कोश पे हम आए। ये बड़ा महत्वपूर्ण कोश है, इसको कहते हैं मनोमय कोश। मनोमय कोश is psychological function of the mind, its emotions, its doubts, its desires, feelings. इसी को कहते हैं इच्छा शक्ति ही। यही इच्छा शक्ति है, feelings, emotions, emotion, energy in motion. So इच्छा शक्ति ही तो क्रिया शक्ति को पुश करती है। मनोमय कोश ही तो प्राणमय कोश को डायरेक्ट करता है। तो जिसमें इच्छा शक्ति होती है उसमें क्रिया शक्ति अपने आप आ जाती है, और जिसमें इच्छा शक्ति नहीं है, शरीर भी है प्राण भी है, पर प्राण भी डल पड़े हैं क्योंकि क्रिया शक्ति नहीं। यही भाव के बारे में भगवान कृष्ण कहते हैं, हे अर्जुन, दुख और सुख तो आते रहते हैं बादलों की तरह, ये मन पे छाते हैं और चले जाते हैं। ये जो मनोमय कोश है जिसको आप इच्छा शक्ति कहते हैं, इसके छह ऑर्गन हैं। इसमें क्या क्या आएगा? एक मन और छह ज्ञानेंद्रियाँ।
कर्मेंद्रियां तो प्राणमय कोश में है। कर्मेंद्रियां हाथ, पैर, गुदाद्वार, मूत्रद्वार और मुंह, ये प्राणमय कोश में है। पर मनोमय कोश में क्या है? ज्ञानेंद्रियां, आंख, नाक, मुंह, कान और त्वचा। शायद हमें अब याद आता है, हमने प्राणमय कोश समझाते समय ज्ञानेंद्रियों का उल्लेख कर दिया था, वो गलत है। प्राणमय कोश में कर्मेंद्रियां हैं। तो मनोमय कोश में एक मन और पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, और यही मिलके हमारा मनोमय कोश बनाता है। इसका आधार है हमारी मेमोरी, जिसको चित्त कहते हैं, और अहंकार, हमारी आईनेस, हम खुद को कैसे देखते हैं। तो क्या होती है हमारी साइकोलॉजिकल पर्सनालिटी, जरा हम देखें। साइकोलॉजिकल पर्सनालिटी का मतलब क्या है, कैसे काम करता है मनोमय कोश, हमारा मन किस तरह से काम करता है। अगर आप देखेंगे कि किसी व्यक्ति को माइग्रेन हो रहा है, वो कहेगा मुझे माइग्रेन है, तो ये किसकी बात कर रहा है? प्राणमय कोश, जो पहला Annamaya कोश है। अगर आप थोड़ा सा अंदर जाएंगे तो माइग्रेन का मतलब क्या है? उसका ये जो है, उसके ऊपर की जो वायु है, जिसको आप उदान वायु कहते हैं, प्राणमय कोश की, उसमें कुछ परेशानी है, तो उसके प्राणमय कोश में परेशानी है। ये परेशानी क्यों आई? अगर आप गहरे में उतरेंगे तो आपको पता पड़ेगा। वो व्यक्ति कहेगा कि मुझे मेरे बचपन में माता-पिता ने प्रेम नहीं दिया, पिता बात-बात पे झिड़कते थे, माता-पिता में आपस में संबंध अच्छे नहीं थे, बहुत ज्यादा ये झगड़ते थे और मैं कुछ बोल ही नहीं पाता था, और मुझ में अंदर में हमेशा सप्रेस करता था अपनी फीलिंग को, और ये सप्रेशन ही इकट्ठा होते होते मेरे गुस्से का जो सप्रेशन है, हेल्पलेसनेस है, आप देखेंगे वही माइग्रेन का कारण बन गई है। इमोशनल फिक्सेशन से एनर्जी फिक्सेशन होगा, एनर्जी फिक्सेशन से फिजिकल फिक्सेशन हो जाएगा। Issue and tissue are connected. अगर कोई बोले कि मुझे है ना अपर बैकबोन में, कंधों पे बड़ा दर्द होता है, कंधे, और मुझे समझ में नहीं आ रहा, कोई कारण, मेडिकल रीजन नहीं है, ये शरीर की स्थिति है। अब थोड़ा सा अंदर जाएंगे, प्राणमय कोश कहेंगे कि ये प्राणवायु यहां फ्लो होती है, उसकी शायद समस्या है। प्राणवायु क्यों वहां फ्लो नहीं हो रही ढंग से, क्यों ब्लॉक आ रहा है, एनर्जी ब्लॉक क्यों हो गया है? तो व्यक्ति अगर आप उसको मेडिटेशन करने को कहें, अगर आप उसकी थेरेपी करें, तो हम बताएं क्या निकलने की संभावना है। हम जानते हैं कैसे व्यक्ति को, जब हम उनकी थेरेपी कर रहे थे तो हमने उनको जब कहा कि आप अपने इस दर्द के बारे में सोचिए, तो दर्द के बारे में सोचते सोचते उनके मन में विचार आया कि मैंने मेरे पिताजी को खो दिया, मैं छोटी उम्र में था, मेरा पिताजी मेरे पिताजी एक्सपायर हो गए, मैं घर में बड़ा था, परिवार की सारी जिम्मेदारियां मेरे कंधों पर आ गई। I felt responsible और मेरा बचपन ही खत्म हो गया।
वो मेरा बचपन खत्म हुआ, कंधों पे ज़िम्मेदारी आई, उससे मेरे कंधों की एनर्जी ब्लॉक हुई और आज मेरे कंधे दुखते हैं। एनर्जी फिक्सेशन हो गया, इमोशनल फिक्सेशन। इसीलिए कई लोग देखेंगे जिनका आपको ऐसे कंधे झुके हुए दिखेंगे। आप देखिए, पता लगा के देखिए, उनके जीवन में बहुत सारी जिम्मेदारियाँ होंगी जिन्होंने उनके कंधों को झुका दिया। तो शरीर, प्राण और मन कनेक्टेड है। एक व्यक्ति जो बार बार बीमार पड़ जाता है, आप उनसे पूछिए बार बार बीमार हो बार बार बीमार जब पड़ जा रही हैं। बार बार बीमार पड़ना, अगर आप प्राणमय कोश में जाएँगे तो लगेगा अनाहत चक्र बंद है, heart close, heart chakra is close. और गहराई में अगर आप उतरेंगे, अगर आप तत्व को समझ पा रहे हैं, हमारे ऐसे भी कई लोगों को जब हमारे मेंटी हैं जिनसे हम बात करते हैं, तो एक व्यक्ति जो बार बार बीमार पड़ती थी, कारण माता पिता बहुत झगड़ते थे जब ये छोटी थी। अक्सर माता पिता झगड़ते थे। एक बार माता पिता भयंकर झगड़ रहे थे और ये सीढ़ियों से फिसल गई, ये छोटी सी थी उस समय, और जैसे फिसली इनको चोट लग गई तो माता पिता का सारा झगड़ा रुक गया, वो दौड़ के आया और उसको प्यार करने लगे। अब इस बच्ची को बड़ा अजीब लगा कि अभी तो लड़ रहे थे और मुझे चोट लगी तो चुप हो गए। अब उसने एक आध बार फिर से उसे बाई चांस लग गई, माता पिता ने झगड़ा रोक के फिर उसे प्यार करने लगे। अब उसे सूत्र समझ में आ गया कि मैं बीमार पड़े पड़ूँगी तो ये लड़ेंगे नहीं, और जब जब कहीं होता वो बीमार पड़ जाता। आज वो बड़ी हो गई, उसकी शादी भी हो गई है महिला की, स्टिल जब भी वो अपनी माता जी से बात करती है तो पहली बात ये कहती है, आज कुछ तबीयत ठीक नहीं लग रही मेरी, थोड़ा सिर दुख रहा है। ये कितना गहरा है, शरीर, प्राण और मन, ये एक दूसरे से बिल्कुल अंतर मन जुड़े हुए हैं। कई बार घरों में बच्चों को चश्मा जल्दी लग जाता है, चश्मा, उदान वायु। अगर आप गहराई में उतर के देखेंगे तो कई बार आपको ऐसे भी केसेस देखने को मिलेंगे कि माता पिता और घर का माहौल ठीक नहीं था, घर में निरंतर झगड़े लग होते थे, बच्चे वो दृश्य देखना ही नहीं चाहते, तो सबकॉन्शियसली आँखों की तरफ प्राण जाना कम हो गया, आँखें कमजोर हो गई और चश्मा लग गया। आपका पेट अक्सर खराब रहता है, प्राण, ये तो Annamaya कोश है, पेट में समान वायु बहती है, तो कहीं आपका एनर्जी फिक्सेशन हो गया। आप और गहराई में उतरेंगे तो Manomaya कोश में जाएँगे तो आपको पता पड़ेगा कुछ है आपके आसपास जिसको आप डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे, कुछ है जिसके साथ आप कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रहे हैं, एंजाइटी है, सिचुएशंस जो नई बदली हैं उस बदली हुई सिचुएशन में आप कंफर्टेबल नहीं है। इसीलिए पुराने जमानों में जब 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 एरोप्लेन नए नए शुरू हुए थे तो उल्टी के लिए एक पैकेट रखा जाता था हर सीट के सामने, क्योंकि लोग नए नए बैठते थे। अब पहली बार हवाई जहाज में उड़ेंगे, डर लगता था, बड़ी एंजाइटी होती थी। तो जब एंजाइटी होती थी तो पेट अपसेट हो जाता था, तो उल्टी आ जाती थी।
अभी भी रखा, अब हम लोगों को इतनी एंजाइटी नहीं होती फ्लाइट में बैठने पर, पर पहले पहले लोगों को बड़ी एंजाइटी होती थी। इसीलिए आजकल मुश्किल से 10% लोग उसको यूज करते होंगे, पर पहले बड़ा प्रतिशत था जो उसका यूज करता था। तो शरीर, मन और प्राण ये जुड़े हुए हैं। आपकी मिडिल बैक दुखती है, पीठ बीच में से, प्राणवायु सक्रिय नहीं हो पा रही, इसका मतलब वहाँ Annamaya कोश, प्राणमय कोश, इसका क्या कारण हो सकता है? कई केसेस ऐसे देखे गए जिनको बचपन में मॉलेस्टेशन का शिकार होना पड़ता है, उनका फिजिकल मॉलेस्टेशन हुआ, या कोई गिल्ट का शिकार है, या कोई घनघोर फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, या फिर किसी को कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है जीवन में, दोस्त यार रिश्ते नाते सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, उसकी पीठ दुखने लगती है। तो दोस्तों Manomaya, emotional fixation leads to energy fixation, energy fixation leads to physical fixation. तो मन का आहार क्या है? यादें और अहंकार, ये मन का आहार है। मैं खुद को कैसे देखता हूं और मेरी यादें, इसी से मन बनता है। और इसके लिए राजयोग में तरीका क्या है? प्रत्याहार कीजिए मन को नियंत्रण करने के लिए। तो जब जब मैं बोलता हूं I am happy, I am sad, I am irritated, I am depressed, I am frustrated, मैं कौन से कोश की बात कर रहा हूं? Manomaya कोश की बात कर रहा हूं। पर भगवान कृष्ण कहते हैं ये तो गुजर जाएगा, ये तुम नहीं हो। आज तुम्हारा आईआईटी में सिलेक्शन नहीं हुआ, तुम डिप्रेस्ड हो। कल तुम्हारी अच्छी नौकरी लग जाएगी, तुम खुश हो जाओगे। उसी नौकरी में पहले दिन बॉस ने डाल दिया, डांट दिया, तुम फिर दुखी हो जाओगे। शाम को बॉस ने बोल दिया सॉरी यार मैंने यूँ ही डांट दिया, तुम फिर खुश हो जाओगे। ये तुम हो ही नहीं, ये फ्लक्चुएटिंग है। तो चलिए और गहरा उतर। अब आया चौथा कोश, विज्ञानमय कोश, कॉग्निटिव पर्सनालिटी, नोइंग पर्सनालिटी, ज्ञान शक्ति ही, ज्ञान शक्ति हमारी, जजमेंट लेने की शक्ति, वेइंग पर्सनालिटी जो वे करती है। इसके भी छह ऑर्गन्स हैं। पाँच ज्ञानेंद्रियाँ जो Manomaya में भी थी, यहाँ भी होती है। पाँच ज्ञानेंद्रियाँ और एक बुद्धि। बुद्धि जब इन ज्ञानेंद्रियों के साथ मिलती है, आसपास की चीजों को समझती है, तब निर्णय लेती है। तो ये क्या करती है? इट नोज, इट डिसाइड्स, जानाति। Manomaya कोश क्या करता है? डिजायर्स, इच्छति। और प्राण, ये प्राणमय कोश क्या करता है? क्रियते, इट एक्ट्स। Manomaya कोश इट डिजायर्स, एंड विज्ञानमय कोश इट डिसाइड्स, नोज, जानाति। सो ये हमारी सोच है, बिलीफ्स है, जिसको हम विज्ञानमय कोश कहते हैं। जिस व्यक्ति का विज्ञानमय कोश कमजोर होता है वो कभी लाइफ में डिसाइड नहीं कर पाता, हमेशा कंफ्यूज रहेगा, क्योंकि वो Manomaya कोश के हवाले करूँ ना करूँ, लोग क्या सोचेंगे, ये क्या सोचेगा, वो क्या होगा। पर जब विज्ञानमय कोश मजबूत होता है तो हम अपनी बुद्धि को आगे लेके आते हैं और बुद्धि से कहते हैं जरा देखो मुझे क्यों परेशानी आ रही है, मैं क्यों इतना परेशान रह रहा हूं? तो बुद्धि हमारे बिलीफ्स पे काम करना शुरू करती है, हमारी सोच पे। जिसका प्राण, जिसका विज्ञानमय कोश ताकतवर होता है, वो व्यक्ति बहुत लॉजिकल हो जाता है, अपने मन को कंट्रोल कर पाता है, सोच पाता है। तो कैसे वो सोच पाता है? वो एनालाइज करता है। कैसे? कि जो भी मेरे बिलीफ्स हैं जो मुझे दुख दे रहे हैं, क्या वो बिलीफ सही हैं? तो चलिए सोचते हैं। हमारे कितने सारे बिलीफ हमारे बचपन के बिलीफ हैं। जैसे बचपन में हमें कितनी सारी चीजें सिखाई गई आपको, हमें सबको। पहला, डोंट ट्रस्ट स्ट्रेंजर्स, स्ट्रेंजर्स पे भरोसा नहीं करते, अजनबियों से बात नहीं करते, ठीक। कई बार हमें घर में यह भी डांटा जाता था, तुम कुछ नहीं कर सकते, गधे हो तुम, ठीक, तुम्हें इतना भी नहीं आता। और क्या, लड़के रोते नहीं है, लड़कियां पेड़ पे नहीं चढ़ती, लोग तुम्हें चीट कर सकते हैं, दुनिया अच्छी नहीं है बाहर की, रात को बाहर नहीं जाते, अपनी गलती मानना सीखो, तुरंत कोई गलत बात हो तुरंत सॉरी बोलो, हमेशा सॉरी बोलो, और वो बच्चा जिंदगी भर ही सॉरी बोलता रहेगा। कई लोगों को देखोगे उनके मुंह पे रखा हुआ I am sorry, हर चीज के लिए I am sorry, उनको लगता है उन्होंने ही गलती की है सारी दुनिया भर की, एंड वो सारी चीजों की जिम्मेदारी खुद पे लेते। ये किसके विचार हैं सारे? ये क्या हमारे विचार हैं? वो सारी चीजें जो पेरेंट्स ने सिखाई थी उस समय के लिए बिल्कुल सही थी, उस समय वो चीजें बहुत जरूरी थी हमारे लिए, अन्यथा हमारा बचपन ठीक नहीं होता। किंतु आज जब हम बड़े हो गए हैं तो क्या हम खुद से पूछ सकते हैं ये विचार किसके हैं? क्या ये मेरे विचार हैं? क्या ये मेरे जीवन के अनुभव हैं? तो मैं रैशनलाइज कर पाऊंगा अपनी सोचने के तरीके। या फिर ये जो मेरे विचार हैं ये वो क्लास वन की एक टीचर ने मुझे बोल दिया था, इसीलिए मैं खुद के बारे में ऐसा सोचता हूं। कई बार लोग गुस्से में जब खुद के लिए नेगेटिव वर्ड बोलते हैं, वो वर्ड भी वही वर्ड होते हैं जो उनके माता-पिता डांटते समय उन्हें बोलते थे। तो क्या हमारी सोच हमारी है? इसको विचार कर पाना कि क्या आज की सिचुएशन में वो विचार रिलेवेंट है, लॉजिकल है, मन जो सोच रहा है वो सही है। जब आप इस पे विचार करते हैं तो आप एक नया थॉट प्रोसेस डेवलप कर पाते हैं, which is more logical, which is more positive, and you think कि मैं इसको बदल सकता हूं। इसको और जानने के लिए राजयोग और स्टडी कीजिए, राज कर्म योग और स्टडी कीजिए। सो, आप एक नया विचार बनाते हैं। नया विचार कैसे बनाते हैं? आप इस बात को समझते हैं, यदि आपको जीवन में खुश रहना है तो आपको खुशी के बारे में सोचना पड़ेगा। आप दिन भर अपने जीवन की समस्याओं पे सोचते रहते हैं और कहते हैं मुझे खुश रहना है, ऐसा नहीं होता। आपको जो बनना है उसके बारे में आपको सोचना पड़ेगा।
एंड आप डिसाइड कीजिए कि मैं अपने जीवन में सोचने के तरीके को बदलूँगा और रहने के तरीके को बदलाऊँगा, बदलूँगा। I choose to think, live and behave differently. हो सकता है मेरे माता पिता का जीवन बहुत दर्द में गया, पर यह उनके जीवन की यात्रा थी। मैं उनके दर्द को सम्मान करता हूँ, किंतु ये मेरे जीवन की यात्रा है और मुझे अत्यधिक खुश रहने का पूरा अधिकार है। कई लोगों को गिल्ट हो जाता है कि मेरा इतना करीबी रिश्तेदार इतना दुखी और मैं इतना खुश कैसे हो सकता हूँ। ये गिल्ट ही आपकी खुशी को और खत्म करता है। कोई यदि व्यक्ति एक गड्ढे में गिर गया है तो उसे उठाने के लिए आप भी उस गड्ढे में नहीं कूदेंगे, आपको ऊपर रहना होगा ताकि आप उसे उठा सके। आपको तो खुश रहना ही होगा। इसलिए हम ये मान के चले, किसी ने मेरे साथ बुरा किया इसलिए मैं दुखी हूँ, नया बिलीफ बनाए, आई फॉरगिव यू, मैं तुम्हें माफ करता हूँ इसीलिए नहीं कि तुम माफी डिजर्व करते हो, इसीलिए कि मैं शांति डिजर्व करता हूँ और मैं तुम्हें तुम्हारे कर्मों पे छोड़ता हूँ। तुम्हें सजा देने की मेरी कोई इंटेंशन नहीं, वो परमात्मा देखेगा, वो मेरा काम नहीं। इससे मैं अपनी एनर्जी ब्लॉक खोलता हूँ, सोचने का तरीका बेहतर करता हूँ। Then I accept myself, मैं जैसा हूँ मैं खुद को स्वीकार करता हूँ। I love myself, I am perfect, I am complete, I am peaceful. जब आप इस तरह के विचार खुद को देते हैं, अपने आप आप ये महसूस करते हैं कि जिंदगी इतनी बुरी नहीं है जितनी हमें हम कई बार सोचना शुरू करते हैं। ठीक, आप ये कहें लोगों को, लोगों को जाके कहने की जरूरत नहीं है। आप अपने आँखों के सामने एक व्यक्ति का फोटो रखिए और उसे कहिए, your opinion does not define me, तुम्हारी ओपिनियन मुझे डिफाइन नहीं करती। मुझे पता है मैं क्या हूँ और मुझे किसी की ओपिनियन नहीं डिफाइन करती। लाउड एंड क्लियर खुद को बोलिए, कांच में खड़े होके बोलिए, अपने आप आपके अंदर आत्मविश्वास आएगा, आपके बिलीफ्स बदलना चालू होंगे। और कोई भी व्यक्ति जो आपके आसपास है, अभिन्न रिश्तों में है, वो परेशान कर रहा है, उसका व्यवहार आपको परेशान करता है, आप फिर से सोचिए कि कुछ बात है जो ये व्यक्ति मुझे सिखाने के लिए आया है। लेट मी, मुझे सोचने दीजिए परमात्मा ये मुझे क्या सिखाने के लिए आया है। और खुद ही मनी मन मनन कीजिए कि ये व्यक्ति मुझे क्या सिखाना चाहता है, क्योंकि जीवन के हर नेगेटिव इंसिडेंट के पीछे एक पॉजिटिव इंटेंट होता है परमात्मा का। हम कुछ सीखना चाहते हैं। जब आप उसको सीख लेंगे तो वो व्यक्ति या तो आपके जीवन से दूर चला जाएगा या वो घटनाएँ होना चालू हो जाएँगी। और बार-बार खुद को बोलिए, I am willing to change, मैं बदलने के लिए तैयार हूँ। आप देखेंगे आपका Manomaya कोश बेहतर होने लगेगा। आप सम्यक सोचेंगे, पॉजिटिव सोच पाएँगे। अंतिम कोश इज कॉल्ड Anandamaya कोश, जिसको कारण शरीर कहते हैं। यह हमारी सबकॉन्शियस या अनकॉन्शियस पर्सनालिटी है।
यह हमारी डॉर्मेंट पर्सनालिटी है, अंदर दबी रहती है, पर अचानक किसी दिन एक्सप्रेस करती है। जीवन के जितने बुरे अनुभव आए, जब जब हमें दर्द हुआ और हमें कहा गया तुम चुप रहो, वो दर्द हमने अंदर डाल दिया हमारे सबकॉन्शियस में। हमने सबकॉन्शियस को एक डंपिंग ग्राउंड बना दिया। जितनी बार हम रोए, जितनी बार हमें दर्द हुआ और हम किसी से शेयर नहीं कर पाए, जितनी रातें हमने रोते हुए बिताई हैं, इसको सब याद है हमारे सबकॉन्शियस को। हमें याद नहीं है, पर हमारा सबकॉन्शियस सब याद रखता है। वो एक एक चीज हमें अंदर से याद रखता है और वो पूरा भर जाता है। और इसलिए हम एक एटम बॉम्ब की तरह हो जाते हैं, कई बार जरा सी बात में भड़क भड़क जाते हैं, इतनी छोटी छोटी सी बातों पे हम चिढ़ जाते हैं। ये क्यों चिढ़ रहे हैं? ये चिढ़ ही इसीलिए रहे हैं क्योंकि हमारा सबकॉन्शियस भर गया, स्टफ हो गया है। हमारे अंदर बहुत कुछ भरा होता है। पता कैसे लगाएंगे हमारे अंदर क्या भरा हुआ है? बहुत सिंपल सा तरीका है। जब भी किसी स्टिमुलस, कोई घटना हुई आपके आसपास, उसके प्रति आपका रेस्पॉन्स डिसप्रोपोर्शनेट हो, तो समझ लीजिए ये रेस्पॉन्स सीधे आनंदमय कोश से आ रहा है, कारण शरीर से आ रहा है, सबकॉन्शियस से आ रहा है। क्या मतलब? एक व्यक्ति ने जरा सी गलती करी और मैं इतना नाराज हो गया, उस गलती पे इतना नाराज होना आवश्यक नहीं था। इसका मतलब अंदर कुछ भरा है जो निकल रहा है। मैं मानू ना मानू, दुनिया भर के रिसर्चर एक बात पे सहमत हैं कि हमारे अंदर यदि गुस्सा भरा हुआ नहीं है तो हम गुस्सा कर ही नहीं सकते। गुस्सा उसी को आता है जिसके अंदर गुस्सा भरा है ऑलरेडी, बस वो निकलता किसी ट्रिगर पे है। एक आदमी के हाथ में एक कप भरा हुआ है पानी का, आप उससे टकरा के गए, कप छलक गया। अब आप क्या करें? ऐसी सूरत क्या हो कि कोई भी आपसे टकराए और वो कप ना छलके, कोई भी आके टकरा जाए पर कप नहीं छलके, तो क्या तरीका है? कप में पानी ना हो तो सबसे अच्छी बात है, क्योंकि छलकता वही है जो भरा होता है। आप खुद के अंदर झांक के देखिए, ये बार-बार क्या छलक रहा है आपके अंदर से? इरिटेशन हो सकता है निकल उस पर रही है, पर ये किस बात की चिढ़ है? इतनी जल्दी गुस्सा क्यों आता है आप? रात को नींद जल्दी क्यों नहीं आती आप? क्या बात है, कोई बोल दे तो आपको सहन नहीं होता। क्यों ऐसा है? कोई जरा सा झूठ झूठ बोले आप भड़क जाते हो। कोई ऐसा क्यों ऐसा है कि दो लोगों के सामने कोई आपको टोक दे तो आपसे सहन नहीं होता, आप तुरंत उसे स्वाभिमान पे लेके भड़क जाते हो। कहां की चोट है आपके अंदर? पूछिए खुद से, पता लगाइए ट्रिगर्स क्या हैं आपके, कौन सी चीज है जो आपको ट्रिगर कर देती है।
आपको पता लग जाएगा अंदर क्या भरा है, वहीं से आपकी खोज चालू होगी। याद रखिए, आप सबकॉन्शियस को भूल सकते हैं, वो आपको नहीं भूलेगा। ये भरा हुआ है सारी चीजों से। तो फिर इसको आनंदमय कोश क्यों कहते हैं यार, जब इतना सारा कुछ इसमें ऐसी चीजें भरी हुई हैं? नब्बे परसेंट हमारा अस्तित्व का तो सबकॉन्शियस ही है। कब की यादें इसमें भरी हुई हैं। जब हम पैदा हुए तो उससे भी पहले वूम तक की मेमोरी। अगर मां के मन में नैराश्य था तो बच्चे के मन में नैराश्य होगा जीवन भर। मां के गर्भ में अगर नैराश्य था उस समय, वूम मेमोरी तक बच्चे के व्यक्तित्व को प्रभावित कर रही है सबकॉन्शियसली। मां डरी हुई थी, प्रीनेटल पैदा होने से पहले, पोस्ट नेटल पैदा होने के बाद, पैदा होते ही घर का माहौल कैसा था, लोगों ने कैसा व्यवहार किया, मां को कितना सम्मान दिया, वो सब बच्चा महसूस करता है जिंदगी भर। पैदा होते ही मां से दूर रख दिया, रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स होगी उसको जिंदगी भर। उसके पैदा होने का तरीका तक, अगर कोई तुरंत पैदा हो गया तो हमेशा इंपल्सिव रहेगा लाइफ में। तुरंत का मतलब मां को लेबर पेन ज्यादा नहीं हुआ और इमीडिएटली डिलीवरी हो गई। अब इसको हर एग्जाम में फर्स्ट अटेम्प्ट में सेलेक्ट होना है, इसमें पेशेंस ही नहीं होगा क्योंकि इसी तरह से दुनिया में आया था बिना पेशेंस। ये प्रभावित करता है व्यक्तित्व। फिर अर्ली चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस, आज का अनुभव, और ये सब तो छोड़ दीजिए, पास्ट लाइफ्स अनंत। भगवान कृष्ण ने कह ही दिया, तुम बहुत पहले से थे, मैं भी था, ये सब भरा है। तो फिर इसे आनंदमय कोश क्यों कहते हैं? यही तो मजे की बात है। इतना भरे होने के बाद भी आपको पता ही नहीं है कि क्या क्या भरा है, और आप आराम से जीवन जी रहे हैं, आप आनंद में हैं क्योंकि आपको पता ही नहीं है। इसको कहते हैं ब्लिसफुल इग्नोरेंस। आप बिल्कुल, आपको पता ही नहीं है आपके अंदर क्या भरा हुआ है, आप इग्नोरेंट व्यक्ति हैं। जैसे एक व्यक्ति होता है जिसको कानून के बारे में कुछ नहीं पता होता है, तो उसको कानून तोड़ने का डर भी नहीं होता, तो उसको पता भी नहीं है कुछ। तो इसीलिए इसको आनंदमय कोश कहा गया, क्योंकि ये डीप स्लीप की तरह होता है। आप इसमें कब होते हैं? जब आप गहरी नींद में होते हैं, अनकॉन्शियस आपका, तब I am नहीं बचता, वो आई ही खत्म हो जाता है, बस एम बचता है, बस आप ही रहते हैं। इसी को हम कहते हैं आनंदमय कोश, जब ये भी समाप्त हो जाए। तो ये जो पांचों कोश हैं, ये मेरा व्यक्तित्व नहीं है। ये मेरा व्यक्तित्व का मतलब ये मैं नहीं हूं, ये मेरे व्यक्तित्व के लेयर्स हैं। ना तो मैं अन्नमय कोश हूं, ना मैं शरीर हूं, ना ही मैं सांस लेना हूं, ना ही मैं मन हूं, ना ही मैं बुद्धि हूं, और ना ही मैं अहंकार हूं, और ना ही मैं उस अहंकार के पीछे छुपी हुई वासना ही हूं। मैं इन सब के परे हूं। इसी को आदि शंकराचार्य ने निर्वाण षटकम में गाया था। गूगल करके सर्च कीजिए, इसको पढ़िए। इसका मतलब पांचों कोश ये बताते हैं कि मैं क्या नहीं हूं, मैं ये सब नहीं हूं। नेति नेति, जो इस सब के परे है वो एटर्नल आत्मा मैं हूं, जो इन सबको देखता है, जो देखता है हर समय भावों को आते जाते हुए, अपने विचारों को बदलते हुए, अपने अंदर सबकॉन्शियस को बदलते हुए, जो अपने ब्रीदिंग को देख पाता है और जो अपने शरीर को देख पाता है, वो जो देखने वाला है वही मैं हूं। ये पंचकोश का आधार है। तो क्या हम समझें कि रॉन्ग आइडेंटिफिकेशन, यदि मैं खुद को पिता मानता हूं तो मेरी पुत्र से अपेक्षाएं बहुत हो जाती हैं, पर यदि मैं मानूं कि मेरा बेटा अपनी खुद की यात्रा पे है, मैं अपनी यात्रा पे हूं, तो आइडेंटिफिकेशन सही हो जाएगा और समस्या नहीं होगी। रॉन्ग आइडेंटिफिकेशन से इंटेलेक्चुअल फिक्सेशन होता है, विज्ञानमय कोश फिक्स हो जाता है। विज्ञानमय कोश से इमोशनल फिक्सेशन होता है, जब आपकी बुद्धि संतुलित नहीं है तो मन असंतुलित होने लगता है। इमोशनल फिक्सेशन से एनर्जी फिक्सेशन हो जाता है और एनर्जी फिक्सेशन से फिजिकल फिक्सेशन हो जाता है और फिजिकल फिक्सेशन से शरीर में बीमारियां आ जाती हैं। इसी कारण ज्ञान शक्ति से, जिसको विज्ञानमय कोश कहते हैं, हम अपनी इच्छा शक्ति को आगे बढ़ाते हैं। इच्छा शक्ति क्रिया शक्ति को प्रेरित करती है। क्रिया शक्ति प्राणमय कोश है। क्रिया शक्ति से कर्म होते हैं, उसी से हैबिट बनती है, हैबिट ही संस्कार कहलाते हैं। जब हैबिट गहरी दब जाती है तो उसी को आप वासना कहते हैं, टेंडेंसी, वही चरित्र बनता है और चरित्र ही डेस्टिनी बनता है, जिसको प्रारब्ध कहते हैं। सो अब हम आपको एक टूल दे रहे हैं, एक मेडिटेशन टेक्निक, जिससे आप इन पांचों कोश को अपनी आंखों के सामने ऐसे देख पाएंगे और इससे आप अपनी हीलिंग भी कर पाएंगे। ये बहुत पावरफुल टेक्निक है। भगवान शिव ने माता पार्वती को जब योग सूत्र सिखाया था, उसमें भी इस तरह की टेक्निक का उल्लेख आता है। क्या कीजिए, अकेले बैठ जाइए कहीं, बिल्कुल शांत होकर जब आप बैठे, उसके बाद आप कहीं से भी शुरू कीजिए, किसी भी कोश से आप शुरू करें, भले Annamaya कोश से शुरू कीजिए। शरीर में आपको कहीं दर्द हो रहा है, कंधा दुख रहा है, ये Annamaya कोश है आपका, यहां से शुरू कीजिए। आंख बंद करके उस दर्द को महसूस कीजिए, उस दर्द में उतरिए, खुद को कहिए कि ये दर्द बढ़ रहा है, उसको और बढ़ाइए, और बढ़ाइए, और बढ़ाइए, और बढ़ाइए। बार बार बोलते जाइए, दर्द और हो रहा है। धीरे धीरे वो दर्द का सेंसेशन और बढ़ने लगेगा। जब ये दर्द का सेंसेशन और तेज हो जाए और आपको सच में अनकंफर्टेबल लगने लगे, तब अचानक खुद से पूछिए, इस तेज दर्द में मेरे अंदर फीलिंग्स क्या आ रही हैं, क्या भाव आ रहे हैं, व्हाट आर द फीलिंग्स आपके मन में आ रही हैं। अब आप एकदम से शिफ्ट हो गए टिश्यू से इश्यू पे। हो सकता है आपके मन में आपके पिताजी का चेहरा याद आए, आपके मन में आपकी माताजी का चेहरा याद आए, उन दोनों को झगड़ते हुए आपने देखा वो याद आए, या आपके पिताजी जल्दी चले गए ये याद आए, आपको कुछ भी याद आए, उस भाव को महसूस कीजिए, जो भी भाव आपके मन में आ रहा है। यही वो दर्द है, भाव है जो आपने अपने कंधों में स्टोर कर रखा है। अब आप आ चुके हैं Manomaya कोश में। अब जब आप इस महसूस करें उस भावना को गहराई से, और सोचिए और उतरिए उसमें। अब आप उस दुख के बारे में सोचिए जो आपको पिताजी के न रहने पे हुआ था, माता-पिता की लड़ाई को देख के हुआ था, जब पहली बार स्कूल में टीचर ने आपको चिल्लाया था, सबके सामने आपको बेइज्जती का एहसास हुआ था, तब हुआ था। जब आपको सबके सामने किसी बड़े ने मारा था तब हुआ था। जब आपकी सुनी नहीं गई थी तब हुआ था। जब आपने अपने मन को मारना पड़ा था तब हुआ था। जब आपकी बेइज्जती हुई थी तब हुआ था। जब आपकी किसी ने समझी नहीं थी आपके मन की बात तब हुआ था। जो भी आपको महसूस हो रहा है उसमें उतरिए। और अब तीसरी बात, खुद से पूछिए कि ये जो मेरे अंदर दर्द है, जो भाव है, ये सुपरफिशियल है कि गहरा है, इसका रंग क्या है? तो शायद आप कहेंगे काला रंग है। शेप क्या है इसका, पूछिए खुद से। कुछ भी आप कह सकते हैं, रेक्टेंगुलर है। साइज क्या है इस दर्द का? आंखें बंद रहने दीजिए। तो शायद आपके मन में आएगा बहुत बड़ा, इस कमरे जितना बड़ा, मुझसे भी बड़ा। इससे आपको उस दर्द की इंटेंसिटी समझ में आएगी। तो आपको पता पड़ा है कमरे जितना बड़ा साइज का, काले रंग का, रेक्टेंगल शेप है उसका, और वजन कितना है, बहुत हैवी है। जब आप ये पूरा समझ जाएं, अब आप चौथा स्टेप, अब ये जो हमने साइज बनाया, शेप बनाया, इसी को Pranamaya कोश कहते हैं। हम उस प्राण को एक शेप दे रहे हैं। अब आप अचानक प्रार्थना कीजिए खुद से कि तत्काल ये जो मैंने शेप बनाया है, ये मेरे शरीर के बाहर सामने आ गया है और मैं इसको देख रहा हूं, इस शेप को मेरे सामने। अब आप अपनी आंखों से, आंखें बंद रहने दीजिए, इस शेप को देखिए और अब आप इस शेप से बात करना चालू कीजिए। ये बहुत पावरफुल टेक्निक है। इसको आज के विज्ञान में होलोग्राम टेक्निक भी कहा जाता है। आप इस शेप से बात कीजिए और पूछिए, तुम क्यों आए हो मेरे जीवन में? क्या पर्पस है तुम्हारे होने का? तुम मुझे क्या सिखाना चाहते हो? इस नेगेटिव फीलिंग के पीछे क्या पॉजिटिव इंटेंट है? जो भी वो शेप आपको बोल रहा है आप महसूस कीजिए।
जो भी आपको महसूस हो रहा है। और उसके बाद जो अब आपको पॉजिटिव महसूस हो, ये था आपका विज्ञानमय कोश। आपने बुद्धि का उपयोग करके खुद को उससे दूर किया, प्रॉब्लम से डिटैच किया और दूर से आपने देखा समस्या को। और अब आप खुद को कहिए कि I am ready for the change, मैं परिवर्तन के लिए तैयार हूं। जब आपने पॉजिटिव लर्निंग समझी है कि भाई माता पिता के झगड़े ने मुझे बहुत जल्दी मैच्योर कर दिया, या फिर आपने समझा कि मेरे माता पिता ने जानबूझ के मेरे प्रति वो व्यवहार नहीं किया, ऐसा ही परवरिश उनके माता पिता ने उन्हें दी थी, तो वो तो खुद ही विक्टिम थे, जो उन्हें मिला वो उन्होंने मुझे दे दिया, तो मैं विक्टिम का भी विक्टिम हूं। मेरे पिता भी एक आम व्यक्ति थे, उनसे भी गलती हो गई। इस तरह से आप समझिए इस बात को। फिर जब आप समझ जाएं, फिर कहिए I am ready for the change. और अब आप खुद को कहिए मेरे सामने ये जो दृश्य है, ये जो मैंने पूरा रेक्टेंगल काले रंग का हैवी स्ट्रक्चर बनाया है, इसको मैं बदलूंगा। अब आप इसको सुंदर बनाइए। आप इसको, आप खुद से पूछिए कि क्या मैं परिवर्तन के लिए तैयार हूं? अगर उत्तर मिले नहीं तो उस मेडिटेशन से बाहर आ जाइए, कुछ समय बाद फिर से प्रैक्टिस कीजिए, बस उस पॉजिटिविटी को रखिए क्या क्या नया सीखा है। पर अगर उत्तर मिले हां मैं परिवर्तन को तैयार हूं, तो अब उस शेप को बदलिए, उसको आप एक सुंदर हार्ट शेप बना सकते हैं। वो जो बड़ा काला रेक्टेंगल है, उस हार्ट में आप पिंक कलर भर दीजिए, उसको लाइट कर दीजिए, देखिए उड़ रहा है। और आप देखिए कि वो जो काला रेक्टेंगल है उस हार्ट शेप में फ्यूज हो रहा है, और जैसे उस हार्ट शेप में फ्यूज होगा, फिर आप उस हार्ट शेप को गौर से देखिए, वो और ब्राइट होने लगेगा, वो और ब्राइट होने लगेगा, उसको और ब्राइट कीजिए और फिर उस हार्ट शेप को अपने अंदर ले जाइए और उसको अपने अंदर बसा लीजिए। ये है, ये जो आखिरी कोश है, इसी को आनंदमय कोश कहते हैं। और खुद को कहिए अब से जब भी मैं मेरे माता पिता के बारे में सोचूंगा मुझे पॉजिटिव फीलिंग्स आएंगी, जब भी मैं उनका फोटो देखूंगा मुझे पॉजिटिव फीलिंग्स आएंगी, जब भी मैं उन यादों में जाऊंगा मुझे ये अच्छा महसूस होगा। इसको आप बार बार रिपीट कीजिए, आपके कंधे का दर्द खत्म होने लगेगा, जहां का भी दर्द आप सोच रहे हैं। इससे आप इंटीग्रेट कर पाएंगे पांचों कोश को। सो दोस्तों चलिए एक समरी करें, हमने क्या बातें की। तो हमने इस बात को समझा कि पंचकोश शरीर त्रय पर ही बनाए गए और शरीर त्रय का ही मॉडल पे इसको किया गया। कोश का मतलब इट्स फंक्शनल डिवीजन. जो Annamaya कोश है वही स्थूल शरीर है। Annamaya कोश में बॉडी और उसके रोल पे बात होती है। बॉडी कभी झूठ नहीं बोलती और बॉडी का, मन का हर इश्यू बॉडी के टिश्यू से कनेक्टेड है। हमने पावर पोजिंग पे भी बात की, हमने हेड, हेयर, नेक, थ्रोट पे बात की कि कैसे ये हमारे मन के भावों को ही एक्सप्रेस करते हैं। और फिर हमने समझा कि हमारे रोल भी हम नहीं बदल पाते क्योंकि हम रोल से अटैच हो जाते हैं। हम अपने ऑफिस के रोल से इतना अटैच होते हैं कि घर पे भी अधिकारी ही बने रह जाते हैं। फिर प्राणमय कोश, प्राणमय कोश ही क्रिया शक्ति है। इसमें पांच प्राण होते हैं और पांच कर्मेंद्रियां होती हैं। पांच कर्मेंद्रियां और पांच प्राणों को मिलके ही हमने कहा प्राणमय कोश होता है। ये एनर्जी बॉडी है हमारी, जिसकी हमने किर्लियन फोटोग्राफी पे बात की कि कैसे बीमारी पहले फिजिक एनर्जी बॉडी पे आती है, फिर फिजिकल बॉडी पे आती है। Whatever you resist shall persist, तो किसी को रेजिस्ट मत कीजिए। हमने प्रॉक्सिमिटी साइंस की बात की, हमने वाइब्रेशंस की बात की, हमने मैग्नेटिक फील्ड पे बात की, हमने पॉज फील एंड एक्ट पे बात की। हमने देखा इसके लिए राजयोग भी है। हमने देखा तनाव आने पे कैसे नाड़ियां बदल लेने से पैरासिस्टमेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होकर हम बेहतर महसूस कर सकते हैं। मृत्यु के समय यही कोश शरीर छोड़ के जाता है, यही है क्रियते। और जब मैं कहता हूं मैं डल हूं, मैं एनर्जेटिक हूं, मैं इसी की बात करता हूं। फिर आया हमारा Manomaya कोश, जो हमारी इच्छा शक्ति है। इसमें मन और ज्ञानेंद्रियां होती हैं। इसका आधार चित्त की यादें और अहंकार होता है। इसका काम है इच्छति, ये डिजायर करता है। और हमने देखा कई उदाहरणों द्वारा कैसे इमोशनल प्रॉब्लम एनर्जी फिक्सेशन करती है, एनर्जी प्रॉब्लम फिजिकल फिक्सेशन करती है और शरीर में व्याधियां आने लगती हैं। इसका आहार है चित्त और प्रत्याहार से इसको डील किया जा सकता है। जब भी मैं कहता हूं I am happy sad, मैं Manomaya कोश की बात कर रहा हूं, पर मजबूत होना चाहिए मेरा विज्ञानमय कोश, यही मेरी ज्ञान शक्ति है। ये छह कंपोनेंट से बनी है, पांच सेंसेस, ज्ञानेंद्रियां और मेरी बुद्धि। इसका काम है जानाति, और ये चित्त, मन और अहंकार को मिलके जब इनका सिंथेसिस ढंग से होता है, जब मैं ये सोचता हूं कि क्या ये सही है, ये लॉजिकल है, ये पॉजिटिव है और क्या मैं इसे बदल सकता हूं, तो मैं नए बिलीफ सिस्टम बनाता हूं। नए बिलीफ सिस्टम में मैं कहता हूं कि मैं परिवर्तन के लिए तैयार हूं और मैं स्वयं में संपूर्ण हूं। जब मैं इसे बार बार रिपीट करता हूं तो धीरे धीरे मेरे अंदर परिवर्तन आता है। और जब मैं कहता हूं मैं बहुत इंटेलिजेंट हूं, मैं रेफर कर रहा हूं मेरे प्राण, मेरे विज्ञानमय कोश को। अगला इज आनंदमय कोश। आनंदमय कोश वो सबकॉन्शियस, अनकॉन्शियस है। जब हम छोटे थे तो कारपेट के नीचे खिलौने छुपाते थे, बड़े हो गए तो अब भावनाएं छुपाते हैं और वो भावनाएं डंपिंग ग्राउंड बन जाती हैं और बाद में हमारे व्यवहार को प्रभावित करती हैं। पता कैसे पड़ेगा कारपेट के नीचे क्या क्या छुपाया है? ट्रिगर पता लगाइए, छलकता वही है जो भरा हुआ होता है। और इसको आनंदमय कोश इसीलिए कहते हैं क्योंकि हमें पता ही नहीं है इसके अंदर क्या है। हम ब्लिसफुली इग्नोर हैं, पता नहीं कितने जन्मों की यादें, इस जन्म की यादें, ये सब ने मिलके हमें बनाया है। और ये पांचों कोश मैं नहीं हूं, ये मेरे ऊपर आवरण है, ये आत्मा नहीं है, ये आत्मा के ऊपर पांच आवरण है। इसीलिए जब मैं कहता हूं मैं कौन हूं तो मैं इनमें से कुछ नहीं हूं। नेति नेति शंकराचार्य का निर्वाण अष्टकम यही बताता है। पर मेरी आत्मा इन्हीं पांचों से ऑपरेट करती है। इसीलिए गलत आइडेंटिफिकेशन, अगर मैं खुद को आत्मा के अतिरिक्त कुछ और मानता हूं, रॉन्ग आइडेंटिफिकेशन होता है, तो मेरा इंटेलेक्चुअल फिक्सेशन से इमोशनल फिक्सेशन, उससे एनर्जी फिक्सेशन, फिजिकल फिक्सेशन और दुख होता है। ज्ञान शक्ति ही इच्छा शक्ति को बढ़ाती है, इच्छा शक्ति क्रिया शक्ति को देती है, क्रिया शक्ति संस्कार, संस्कार वासना, वासना चरित्र और चरित्र ही प्रारब्ध बनाते हैं। अंतिम में हमने आपको एक टेक्निक भी बताई कि किस तरह से आप इन पांचों कोश को इंटीग्रेट कर सकते हैं तो आपका, ताकि आपका व्यक्तित्व बैलेंस्ड हो और एक बैलेंस्ड व्यक्ति में ये पांचों कोश बिल्कुल सही तरह से इंटीग्रेट होते हैं। आज के लिए इतना ही, शुक्रिया।